So hello guys, welcome to Traidev. So first see the thing, like मैं गया वाईफाई पे एंड मैंने यहाँ से किया disconnect. So internet is dead and मैं फिर से जाता हूँ वेबसाइट अपने वाईफाई पे एंड फिर से कनेक्ट करता हूँ, connected and internet is alive. So friends, ये आपने देखा बहुत ही सिंपल सा मैजिक कि आप कैसे गेट कर सकते हैं अपने ब्राउज़र पे या अपनी वेबसाइट पे, लाइव वेबसाइट पे। ये मैं लोकल होस्ट पे नहीं, अपने डोमेन पे ही कर रहा हूँ। ओके, सो आप अपने लाइव वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं कि यूज़र का internet ऑफ हुआ या internet पॉज हुआ या internet बंद हुआ, राइट। सो अगर यूज़र का internet बंद होता है तो आप यहाँ पे अपनी कंडीशंस चला सकते हैं, लाइक अपना कुछ जो भी आप कंटेंट शो करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट पे शो कर सकते हैं। जैसे कि आप देखते हैं बहुत बार यूट्यूब के ऐप पे हम देखते हैं या यूट्यूब की वेबसाइट पे देखते हैं या फेसबुक की वेबसाइट पे देखते हैं यू आर offline. Like मैं आपको फेसबुक या फिर यूट्यूब डॉट कॉम खोल के दिखाता हूँ। ये मैंने यूट्यूब डॉट कॉम खोल रखा है। ओके, एंड then मैं यहाँ से इसका वाईफाई ऑफ करूँगा तो देखिए वेबसाइट लोड हो रही है बट आपका कोई कंटेंट लोड नहीं हो रहा है, केवल प्लेस होल्डर लोड हो रहे हैं। Then आपका यहाँ पे लोडर घूम रहा है। ओके, एंड then अगर आप यहाँ पे एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे तो कनेक्ट टू the internet भी आपको दिखा देगा। रादर देन आपके पास यहाँ पे वेबसाइट ऑलरेडी खुली हुई है एंड आप पूरी वेबसाइट देख सकते हैं, आपकी वेबसाइट क्रैश नहीं हुई है, आप किसी भी पेज पे ट्रैवल कर सकते हैं। ओके, सो देखिए connect to the internet. So guys, यही हम इस वीडियो में करने वाले हैं आज कि आप कैसे ही गेट कर सकते हैं कि यूज़र का internet ऑटोमेटिकली कि बंद हुआ है या वापस आ चुका है। तो हम एक बार देखिए, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। मैंने इसको internet को फिर से कनेक्ट कर दिया यहाँ पे। जय Shri Radhe, internet is alive. So बहुत ही मैजिकली ये होता है, मैजिकली कुछ नहीं होता है। javascript का सिंपल कोड है, हम जेएस के थ्रू ही इस चीज़ को कर सकते हैं, because JS आपको पता है हमारे ब्राउजर पर रन होती है, प्लस हमारी internet एक्टिविटी या जो भी एक्टिविटी हम करते हैं ब्राउजर के ऊपर या अपेंड होती है ब्राउजर के ऊपर कोई भी एक्टिविटी, तो उसको गेट करता है। तो चलिए देखते हैं इसका कोड बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट सी पैनल दिखा रहा हूँ, आप सी पैनल देख कंफ्यूज मत होइएगा थोड़ा सा, ये टेक्स्ट एडिटर ही समझ लीजिए इसको, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा सिंपल कोड लिख रखा है कि एक सबसे पहले मैंने एक एच का टैग लगाया यहाँ पे, internet is alive, और इसमें मैंने आईडी दी है स्टेटस की। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा सा जूम जूम इन कर देता हूँ कि यहाँ पे मैंने दो फंक्शन लगाए हैं। ओके, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, या हटा नहीं देता हूँ, मैं आपको इसको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। Navigator dot online. So friends, navigator dot online जो हमारा ऑब्जेक्ट यूज होता है वो यूज होता है ये देखने के लिए कि हमारे internet का स्टेटस क्या है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको छोटा सा ट्रू दिखाई दे रहा होगा, मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा सा, ये आपको छोटा सा ट्रू दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, because हमने कंसोल में प्रिंट किया था तो अभी हमारा internet connected है। ओके, सो वैसे इसका हमें कोई यूज़ नहीं है। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं window dot add event listener पे। सो फ्रेंड्स, आप इसको टाइप करेंगे window dot add event listener and online, if user is online then एक फंक्शन रन होगा। जैसे कि आपको इवेंट लिसनर पता है, हम एंड्रॉइड में भी बात करते हैं, अपने जेएस में भी बात करते हैं, एवरी फंक्शनैलिटी में।
एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है डॉक्यूमेंट, जो भी आपको शो करना है डेटा, ये हमारा ऑनलाइन, मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ when user is online, okay, तो तब हमारा यहाँ पे क्या होगा, internet is alive, हमारे इनर एच टी एम एल में टारगेट हो जाएगा। आप कुछ भी दिखा सकते हैं, जो आपका मन हो, आप इमेज दिखा सकते हैं, आप कोई भी कंटेंट दिखा सकते हैं, कोई भी डेटा शो करा सकते हैं, या कोई भी, जैसे आप गेम देखते हैं, गेम भी इसमें रन कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पे हमारा टैग है दूसरा, add event listener for offline, like if user offline है, यूजर offline, ओके, सो यहाँ पे आपका आएगा internet is dead, okay. And आप इसको चेंज कर सकते हैं, यहाँ से मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। यहाँ पे मैं एक और टैग अगर यहाँ पे लगा दूंगा, स्टेटस टू connected डिफॉल्ट में, बिकॉज वेबसाइट आपको एक बार लोड करनी पड़ेगी। ये ऐसा नहीं है कि अगर आप, आपकी वेबसाइट या आपका इंटरनेट कनेक्टेड ही नहीं है तो वेबसाइट लोड होगी। फ्रेंड्स, आपको एक बार वेबसाइट लोड करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे टू डाल देता हूँ और सेम इस लाइन को कॉपी करता हूँ and then paste again and disconnected, okay. तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं। यहाँ पे मैं स्टेटस टू है ही और मैं इसको सेव चेंजेस करता हूँ, ओके। एंड यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ फाइल को, तो देखिए internet is live and connected. अब मैं यहाँ पे जाऊंगा, अपना वाईफाई ऑफ करूंगा एंड ये देखिए internet is dead and disconnected. So friends, आप इस तरीके से कोई भी वेबसाइट का लेआउट शो कर सकते हैं या कुछ भी आपका जो मन हो, स्क्रोलिंग, और आपका अगर एक आपको कोई भी प्रोग्रेस बार शो करना है या जो भी आप शो कर सकते हैं यहाँ पे, या कोई पॉपअप दिखा सकते हैं, you are not connected to internet and can't access the website again, okay. And then ये काम आ सकता है आपका, बहुत सी जगहों पे काम आ सकता है। अगर आप कोई टेस्ट पोर्टल बना रहे हैं, टेस्ट देते देते यूजर ने अगर टाइमिंग को स्लो करने के लिए या टाइमिंग को हाइड करने के लिए या टाइमिंग को हटाने के लिए एक आपने इंटरनेट ऑफ करके यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, तो उसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज जेएस हमारी हर जगह वर्क करती है। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी है वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको इसमें कोई भी और टेक्निकलिटी जाननी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, इंस्टाग्राम में फॉलो जरूर कीजिएगा। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, और सब्सक्राइब जरूर कर देना, तभी नेक्स्ट वीडियो में मिल पाएंगे।